चीर की पतियों और कुशा घास से बनाएंगी राखें सॉलन बास्यों को बेहत पसंद आ रही हैं हाथ से निर्मित ये राखें सॉलन की महिलाओं दोरा बनाई जा रही हैं जो देखने में इतनी आकरशक हैं कि लोग इसे हाथों हाथ खरीद रहे हैं ये महिलाओं पतियों से नाकेबल राखी बना रही हैं बलके घर के जरूरत और सजावट का सामान भी विभिन रंगों में ये बना रहे हैं जिससे नाकेबल ग्रामिन महिलाओं स्वामलम भी हो रही हैं बलकी बे अपनी परिवार का भरन पोशन भी कर रही हैं चीड की पतियां गर्मियों में जल कर करोडो रुपयों की बनसंपदा को भी हानी पहुचाती हैं लेकिन अगर इन पतियों का उपयोग बड़ी मात्रा में किया जाये तो बनों को आग से भी बचाय जा सकता है परदेश सरकार भी महिलाओं की इस कदम को बहत अच्छा मान रही है और उनका उच्छा बढ़ाने के लिए उनके उत्पादों को बेशने ही तो मंच भी परदान कर रही हैं अदिक चानकारी देते हुए मही बचायद की महिलाओं ने बताया की चीड की पतियों और कूशा ग्रास को उपयोग में लाकर बेहाद से निर्मित रखियां बना रही है उन्होंने बताय कि उनका सारा परिवार राखियां बनाने में उनका बेहत हात बटाता है राखियां बेहत आकरशक होने के चलते शहर बासी इन्हें हाथों हाथ खरीत रहे हैं उन्होंने बताय कि राखियां बनाने के लिए बाजार से केबल धागा खरीते हैं बाकी सारा सामान उन्हें जंगल और घर के बेकार सामान से मिल जाता है वे इन सब के उब्योग से दिन में करीबन 50 राखियां बना लेते हैं वे जितनी भी राखियां तयार कर बाजार लेकर आते हैं बे शाम होते ही सदी बिक जाती हैं। उन्होंने बताय कि उन्हें ये विशेश प्रशिक्षन परेटन विभाग ने दिया था जिसके विज़े से उनकी पंचायत की करीबं दस महिलाएं स्वाव लंबी हुई है। मैं बहुत दिवाद हैं इसकी वहां पर भी। मैं सर ओर पर चीज़े तैयार करती हूं। जो मुझे ओर आता मैं वैसे मैं 15 परकार की चीज़े बनाती हूं। जिसे सब बिख जाती हैं मेरी। पुशा का आसन, चपल, और फुरूट्रे, चपाती सब करने के लिए। और आजक जासे राख्यों का चलाव आजकल तो यही बना रहे हैं। सर कुशा है हमारे जंगलों में मिलती है, वह घास होती है, जिसको हम काटके लाते हैं पहले, फिर उसको बॉयल करते हैं और उसमें फिर नमक और ग्रीसलीन वगरा डालके उसको पहले बिलकुल तियार करके फिर उ पहले हैं और मैं अकेले ही यह सारे प्रोडेक्ट तैयार करते हूं। इसमें यहनि कितना खर्चा जाते हैं और क्या उमीद करते हैं आपकी कितने तग यह बिख जाएगा? इसमें इसमें सिर्फ धाग्य का होता है। धाग्य भजार से खरीद के ले जाते हैं। इसमें जाते हैं और अच्छे रेट में भिख जाती हैं। मेरा नाम बीना ठाकुर है, मेरे गाउं का नाम घलाई, पंचायत मही है हम पाइन जल का काम करते हैं, चील की पत्यों की हमने राखी उत्यार की है जिसमें हमें, अगर हम सारा दिन बैठे हैं तो भी 30-40 राखी आराम से बना सकते हैं जैसे हम घर के कामों के अलावा थोढ़ा थोड़ा थोड़ा ठाइम निकाले तो हमें काफी टाइम लग लगता है इसक्त बनाने में तो आपकी नहीं बनाते हैं चील की पत्यों दौरा त्यार किया गया है और बाकी इसम्हाली का ठागा यूज की यह विंसक्तिा गया है हाँ जी जैसे घर में बच्चों की माला आया पड़ी होती है या जैसे हमारे कोई सूट में से बटन हो गया कोई भी चीज हम इसमें यूज कर लेते हैं तो से बना रहे हैं कैसे बना रहे हैं सरिये सुई धागे का यूज होता है इसमें शाथ जाता है कि यूज किया जाता है सब्सक्राइब गई भी तो तब हमने यह काम चिखा इस काम में हम जैसे चिलर बॉक्स हो गया पैंसिल्च स्टेंड हो गया चपाती बॉक्स हो गया ड्राइब हरी हरेग चीज बनाते हैं जी हम